हेलो एवरीवन, आप सबकी स्वागत है मेरे चैनल पे। chicken से हम आज एक बढ़िया सा रेसिपी बनाएंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पे दो तीन bread स्लाइस को पाउडर बना दिया है। साथ ही में 200 ग्राम chicken लिया है, तीन चार हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक और सात आठ लहसुन की कलियाँ, सबका एक पेस्ट बना दिया। और दूसरे प्लेट में निकाल के फिर मैं उसमें ऐड करूँगी एक दो स्पून oil, कुकिंग oil. उसके बाद ऐड करूँगी black pepper powder, उसके बाद ऐड करूँगी मिर्ची पाउडर, उसके बाद ऐड करूँगी नमक। ये सारी चीज़ें आप अपने हिसाब से ऐड कीजिएगा, जितना आपको तीखा पसंद है, जितना आपको नमक पसंद है, उसी हिसाब से ऐड कीजिएगा। उसके बाद मैं यहाँ पे ऐड करूँगी जो bread का पाउडर बनाया है वो कम से कम चार पाँच स्पून। उसके बाद सबको बहुत अच्छे से मिक्स कर दूँगी। अगर आप लोग चैनल में नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर लाइक भी कर दीजिए। सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा सा हिस्सा लेके उसको एक गोल शेप देंगे। उसके बाद बीच में एक होल बनाएंगे, सेम बड़ा जैसे जैसे हमने उड़द का बड़ा बनाते हैं ना वैसे। ये देखिए, इस तरह से हम गोल शेप में बनाएंगे और बीच में एक होल करेंगे। ऐसे हमने सारे बनाना है। उसके बाद एक अंडा लेंगे, उसके बाद उसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा black pepper powder और थोड़ा सा नमक। सबको मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद chicken का एक पीस लाएंगे, उसमें अच्छे से डिप करेंगे। उसके बाद बचा हुआ जो bread पाउडर है उसी में उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद हम तेल से फ्राई करेंगे। ध्यान रखिए, तेल मीडियम फ्लेम में होना चाहिए, ना ज़्यादा गर्म ना ज़्यादा ठंडा। मीडियम फ्लेम में तेल गर्म होने से हमारा जो chicken है वो धीरे धीरे और बहुत अच्छे से पकेगा, अंदर बिल्कुल कच्चा नहीं रहेगा। फिर हम लगातार उसको ध्यान रखेंगे और फिर दूसरे साइड हम पलटाएंगे। इसी तरह दो तीन बार पलटाने के बाद हमारा जो chicken है वो अच्छे से फ्राई हो जाएगा और बहुत अच्छा कलर आ जाएगा। फिर हम इसको निकाल लेंगे। ये रेसिपी बहुत बढ़िया है, आप एक बार ट्राई कीजिए, फिर मुझे कमेंट कीजिए कैसे लगा ये रेसिपी। आप लोग ज़रूर घर में ट्राई कीजिए, सबको खाने के लिए दीजिए। फिर आप मुझे मेरे चैनल पे आके कमेंट कीजिए। अगर थोड़ी सी भी रेसिपी आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ शेयर लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.